दोस्तों, Uncle delivery एक ऐसा delivery partner app है जहां पर आप अपनी two wheeler, three wheeler, four wheeler लगा के महीने का एक अच्छा अर्निंग कर सकते हैं। और एक अच्छी बात Uncle delivery की ये है कि यहाँ पर जो Rate Card दिया जाता है, यानी यहाँ पर आपको मिनिमम एक order पे जो पैसा मिलता है और किलोमीटर यानी डिस्टेंस पे जो आपको यहाँ पर दिया जाता है वो काफ़ी अच्छा दिया जा रहा है। Uncle delivery में भी उसी तरह से काम होता है जैसे कि पोर्टर, we fast, borzo में काम किया जाता है। यहाँ पर भी हम एक ही सिटी में किसी पार्सल को दूसरे लोकेशन पे पहुंचाते हैं, तो सेम जो काम है पोर्टर का उसी तरह से सेम काम यहाँ पर Uncle delivery में किया जाता है। बस फर्क जो है वो Rate Card का फर्क है। और सबसे ज़रूरी बात, इसका जो Rate Card है, अगर आप ऑलरेडी पोर्टर में या we fast borzo में अगर आप काम कर रहे हो या काम कर चुके हो तो इसका जो Rate Card है वो आप ज़रूर एक बार देखिएगा। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को Uncle delivery app में कैसे आप अपने two wheeler, three wheeler, four wheeler को आप अटैच कर सकते हैं, अपना आईडी यहाँ पर आप क्रिएट कर सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर जो Rate Card दिया जा रहा है वो किस तरह से मिलता है, ज्वाइन करने के लिए डॉक्यूमेंट कौन-कौन से चाहिए और सबसे ज़रूरी यहाँ पर आप महीने का कितना अर्निंग कर सकते हैं, ये सारी चीज़ों की डिटेल में जानकारी मैं आज आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। दोस्तों, हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो क्योंकि मैं आज आपको इस वीडियो में टू व्हीलर से लेकर फोर व्हीलर तक की सभी व्हीकल की जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो बस आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पर लगने वाले डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट में आपके खुद के आईडी प्रूफ में आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और आपका बैंक पासबुक, साथ ही साथ यहाँ पर एक आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए। यहाँ पर अगर आप टू व्हीलर से काम करना चाहते हैं, टू व्हीलर अटैच करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके पास आपका खुद का पक्का ड्राइविंग लाइसेंस, थ्री व्हीलर या फोर व्हीलर के लिए भी आपका खुद का ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पर आपका होना चाहिए। Then इसके बाद आपके व्हीकल का इंश्योरेंस और व्हीकल का आरसी भी होना ज़रूरी है। इंश्योरेंस अगर आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, बस ड्राइविंग लाइसेंस और गाड़ी का आरसी ये आपके पास होना ज़रूरी है। अगर बात करें यहाँ पर के जॉब टाइमिंग की, तो वैसे तो कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आप जब फ्री हो उस टाइम पे आप यहाँ पर लॉगिन करके आप काम कर सकते हैं और एक अच्छा अर्निंग कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाला Rate Card वो दिखाने वाला हूँ। Rate Card यहाँ पर मैं आप लोगों को चार सिटी का बताऊंगा जहाँ पर अभी Uncle delivery काम कर रही है। चारों भी सिटी के जो Rate Card है उसमें आप लोगों को काफी कुछ डिफरेंस भी देखने के लिए मिल जाएंगे। मैं Rate Card आप लोगों को two wheeler, three wheeler, four wheeler सभी के Rate Card दिखाने वाला हूँ। मिनिमम बेस फेयर आपको सभी व्हीकल में कैसे मिलेगा, डिस्टेंस पे आपको सभी व्हीकल में कितना दिया जाएगा, वो सारी चीज़ें डिटेल में बताने वाला हूँ। तो इसे आपको ध्यान से समझना है ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं टू व्हीलर से। अगर आप यहाँ पर अपनी टू व्हीलर अटैच करना चाहते हैं तो सबसे पहले देख लेते हैं टू व्हीलर का Rate Card. जैसे अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को चारों ही सिटी के Rate Card बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर बेंगलोर सिटी के लिए अभी किस तरह से Rate Card दिया जा रहा है, उसमें जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हो टू व्हीलर में आप जैसे देख पा रहे हो बेस फेयर अड़तालीस रुपए दो किलोमीटर के अंदर, यानी दो किलोमीटर तक आप लोगों को यहाँ पर मिनिमम अड़तालीस रुपए दिए जाएंगे। दो किलोमीटर से लेकर आठ किलोमीटर के बीच में आपको 7.2 किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। 8 किलोमीटर से लेकर 15 किलोमीटर के बीच में 10.4 यानी लगभग साढ़े दस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। वहीं पर अगर कोई order 15 किलोमीटर के ऊपर की अगर आपकी है तो 11.6 यानी लगभग साढ़े ग्यारह रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलता है। अगर कैपेसिटी की बात करें तो 20 किलो तक का यहाँ पर आप लोगों को पार्सल मिल सकता है। साइज जैसे आप देख पा रहे हो 40 centimetre by 40 centimetre by 40 centimetre. अब ये एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको यहाँ पर साइज दी गई है। वैसे आपको जो भी पार्सल मिलेगा उस पार्सल की जो साइज होंगी वो उस पार्सल पे डिपेंड करेंगी। तो ये तो हो गया मोटरसाइकिल के लिए यानी टू व्हीलर के लिए। Then यहाँ पर अगर आप आपकी 3 व्हीलर अटैच करते हो तो उसके लिए Rate Card कैसे मिलेगा। यहाँ पर 3 व्हीलर के लिए जो मिनिमम बेस फेयर दिया गया है वो एक सौ नब्बे रुपये दिया गया है, यानी मिनिमम आपको एक सौ नब्बे रुपये आपको एक राइड पे मिलने वाले हैं। एक किलोमीटर से लेकर 10 किलोमीटर के बीच का आपका जो भी डिस्टेंस होगा उस पर आपको बाईस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। यानी एक order पे आपको मिनिमम एक सौ नब्बे रुपये और एक किलोमीटर से लेकर 10 किलोमीटर के बीच आपका जो भी डिस्टेंस है उस पर आपको बाईस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से अलग पैसा। Then अगर 10 किलोमीटर के ऊपर की अगर आपकी कोई भी order होती है तो उसमें आपको 15.7 किलोमीटर के हिसाब से आपको पैसा मिलने वाला है। कैपेसिटी की अगर बात करें तो 500 केजी तक की कैपेसिटी आपको 3 व्हीलर में यहाँ पर मिलने वाली है। साइज आप जैसे देख पा रहे हो 5.5 feet by 4.5 feet by 4.5 feet. अब ये भी एक एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है। आपको जो पार्सल आपको जो पार्सल मिलता है उस पर जो भी साइज होंगे वो डिपेंड करती है। तो ये तो हो गया 3 व्हीलर का। अब इसके बाद अगर आप यहाँ पर आपकी 4 व्हीलर अटैच करते हो तो 4 व्हीलर के लिए जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हो इसमें 2-3 पार्ट दिए गए हैं, जैसे कि 7 फीट, 8 फीट, 4 व्हीलर कौन सी है उस पर डिपेंड करता है। तो 7 फीट के लिए आप जैसे देख पा रहे हो मिनिमम बेस फेयर जो है वो 1 किलोमीटर के अंदर आपको दो सौ तेरह रुपये यहाँ पर दिए जाएंगे। 1 किलोमीटर से लेकर 10 किलोमीटर के बीच में आपको चौबीस पॉइंट सात रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। वहीं पर अगर कोई पार्सल आपका 10 किलोमीटर के ऊपर का अगर डिस्टेंस है तो उसमें आपको अठारह पॉइंट एक रुपया पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। कैपेसिटी आपकी साढ़े सात सौ के जी तक यहाँ पर हो सकती है। Then नीचे 8 फीट 4 व्हीलर का भी यहाँ पर दिया गया है। इसमें बेस फेयर जो है वो दो सौ अट्ठासी रुपये एक किलोमीटर के अंदर मिलेगा। 1 किलोमीटर से लेकर 10 किलोमीटर के बीच की अगर order है तो चौबीस पॉइंट सात रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से। 10 किलोमीटर के ऊपर की अगर order है तो अठारह पॉइंट एक रुपया पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। कैपेसिटी 1000 केजी तक की यहाँ पर आपको मिल सकती है और साइज आप जैसे नीचे देख पा रहे हो उस तरह से साइज यहाँ पर मिलने वाली है। Then अगर टाटा 407 की बात करें, अगर आप यहाँ पर आपका टाटा 407 लगाने वाले हैं तो उसमें आप जैसे देख पा रहे हो बेस फेयर जो है वो पाँच सौ पच्चीस रुपये एक किलोमीटर के अंदर। 1 किलोमीटर के बाद आपको तिरतालीस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा, फिर वो जितने भी किलोमीटर के order हो। और, और कैपेसिटी आप जैसे देख पा रहे हो 2500 केजी तक की कैपेसिटी यहाँ पर आपको मिल सकती है और साइज आप जैसे नीचे देख पा रहे हो इस तरह की साइज आपको यहाँ पर मिलेंगी।
अब इसके बाद दूसरी जो सिटी है वो है दिल्ली। दिल्ली में टू व्हीलर में आप जैसे देख पा रहे हो मिनिमम बेस फेयर जो है वो अड़तालीस रुपये दो किलोमीटर के अंदर, यानी जो भी ऑर्डर आपकी दो किलोमीटर के अंदर की होंगी उस पर आपको मिनिमम अड़तालीस रुपये मिलेंगे। दो किलोमीटर से लेकर पाँच किलोमीटर के बीच में आप लोगों को 5.2 किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। पाँच किलोमीटर के ऊपर आप लोगों को 5.9 किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा और कैपेसिटी जो है वो सेम है 20 केजी तक की और साइज भी यहाँ पर सेम दी गई है। अब यहाँ पर दिल्ली में अगर 3 व्हीलर की बात करें तो 3 व्हीलर में यहाँ पर मिनिमम बेस फेयर दो सौ सैंतीस रुपये एक किलोमीटर के अंदर, यानी कोई भी ऑर्डर अगर आपके एक किलोमीटर के अंदर की है तो 3 व्हीलर के लिए दो सौ सैंतीस रुपये एक ऑर्डर की मिलेंगे। वहीं पर एक किलोमीटर से लेकर नौ किलोमीटर के बीच की अगर आपकी ऑर्डर है तो डिस्टेंस पे आपको 19.4 पैसे किलोमीटर के हिसाब से पैसा यहाँ पर मिलेगा। नौ किलोमीटर के ऊपर आपको 21.8 किलोमीटर के हिसाब से यहाँ पर पैसा मिलने वाला है और कैपेसिटी सेम है 500 केजी की और साइज भी सेम है। अब यहाँ पर अगर tata ace की बात करें तो मिनिमम बेस फेयर एक किलोमीटर के अंदर तीन सौ चालीस रुपये यहाँ पर मिलने वाला है। किलोमीटर के ऊपर की आपकी जो भी ऑर्डर होती है उसमें आपको 21.6 किलोमीटर के हिसाब से यहाँ पर आपको पैसा मिलेगा। कैपेसिटी साढ़े सात सौ पर के जी और साइज जो है वो सेम है। Then अगर यहाँ पर एट फीट फोर व्हीलर की बात करें तो यहाँ पर आपको एक किलोमीटर के अंदर मिनिमम बेस फेयर जो मिलेगा वो चार सौ अट्ठावन रुपये यहाँ पर दिया जाएगा। Then एक किलोमीटर के बाद आपको इक्कीस पॉइंट आठ रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। कैपेसिटी एक हज़ार के जी तक की। Then यहाँ पर अब अगली सिटी जो है वो है मुंबई। मुंबई सिटी में जैसे आप देख पा रहे हो, पहले देख लीजिए टू व्हीलर का। टू व्हीलर में यहाँ पर आपको मिनिमम बेस फेयर जो मिलता है वो चौवालीस रुपये यहाँ पर आपको एक किलोमीटर के अंदर मिलने वाला है। एक किलोमीटर से लेकर पंद्रह किलोमीटर के बीच की अगर आपकी ऑर्डर है तो सात पॉइंट टू किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। पंद्रह किलोमीटर के ऊपर की अगर ऑर्डर है तो आठ रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलता है। कैपेसिटी सेम वही है। अब यहाँ पर अगर 3 व्हीलर की बात करें तो 3 व्हीलर में यहाँ पर आपको बेस फेयर दो सौ रुपये एक किलोमीटर के अंदर के यहाँ पर आपको दिए जाएंगे। एक किलोमीटर से आगे की अगर आपके ऑर्डर है तो बाईस रुपये आपको पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। कैपेसिटी सेम वही है। अब यहाँ पर tata ace की अगर बात करें तो tata ace में आपको मिनिमम बेस फेयर दो सौ बयालीस रुपये एक किलोमीटर से लेकर पंद्रह किलोमीटर के बीच की अगर आपकी ऑर्डर है तो चौबीस पॉइंट दो किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा और पंद्रह किलोमीटर के ऊपर आपको बीस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा दिया जाता है। कैपेसिटी सेम है। Then यहाँ पर एट फीट के फोर व्हीलर की बात करें तो यहाँ पर मिनिमम बेस फेयर तीन सौ तीस रुपये एक किलोमीटर के अंदर का। एक किलोमीटर से लेकर दस किलोमीटर के बीच में तीस रुपए पर किलोमीटर के हिसाब से, दस से बीस किलोमीटर के बीच में आपको चौबीस पॉइंट दो रुपए पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलता है और बीस किलोमीटर के ऊपर आपको इक्कीस पॉइंट आठ रुपए पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। कैपेसिटी सेम वही है। टाटा चार सौ सात की अगर यहाँ पर बात करें तो मिनिमम बेस फेयर छह सौ पैंसठ रुपये आपको एक किलोमीटर के अंदर मिलने वाला है।
एक किलोमीटर से लेकर 20 किलोमीटर के अंदर आपको बाईस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। 20 किलोमीटर के ऊपर आपको अड़तीस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा यहाँ पर दिया जाता है। कैपेसिटी जो है वो सेम है। अगर यहाँ पर आप आपका आइसर लगाते हो तो आइसर में आप जैसे देख पा रहे हो मिनिमम बेस फेयर एक किलोमीटर के अंदर बारह सौ रुपये यहाँ पर दिया जाता है। एक किलोमीटर के बाद आपको पचास रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा और कैपेसिटी जो है वो पैंतीस सौ के जी की यहाँ पर दी गई है। अब लास्ट सिटी है वो है हैदराबाद। हैदराबाद में टू व्हीलर में आप जैसे देख पा रहे हो मिनिमम बेस फेयर चालीस रुपये एक किलोमीटर के अंदर। एक किलोमीटर से लेकर दस किलोमीटर के बीच में आपको चार पॉइंट पाँच रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलता है। दस किलोमीटर के ऊपर आपको दस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा दिया जाएगा। कैपेसिटी जो है वो सेम है। 3 wheeler के लिए मिनिमम बेस फेयर दो सौ रुपये एक किलोमीटर के अंदर। एक किलोमीटर से लेकर तीन किलोमीटर के बीच में बारह रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से और तीन किलोमीटर के ऊपर उन्नीस पॉइंट आठ रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा दिया जाएगा। Then यहाँ पर tata ace की अगर बात करें तो मिनिमम बेस फेयर यहाँ पर दो सौ पैंतीस रुपये आपको एक किलोमीटर के अंदर, एक किलोमीटर से लेकर तीन किलोमीटर के बीच में आपको बारह रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से मिलता है। वहीं पर तीन किलोमीटर के ऊपर की अगर order है तो उन्नीस पॉइंट आठ रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से दिया जाएगा। कैपेसिटी जो है वो सेम है। आठ फीट 4 wheeler की अगर बात करें तो यहाँ पर मिनिमम बेस फेयर तीन सौ पच्चीस रुपये एक किलोमीटर के अंदर। एक किलोमीटर से लेकर पाँच किलोमीटर में अठारह रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से और पाँच किलोमीटर के ऊपर की अगर order है तो तेईस पॉइंट चार रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा दिया जाता है। तो दोस्तों ये तो हो गया Rate Card. आप किस तरह से यहाँ पर आप आपका आईडी क्रिएट कर सकते हैं, यानी कैसे आप आपका व्हीकल यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। अब आपको ज्वाइनिंग के लिए करना क्या है, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करते हो उस लिंक से आपको uncle delivery partner app है, उस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप ऐप को डाउनलोड कर लेते हो इस तरह से इंटरफेस आप लोगों को दिखाई देगा। यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर एंटर करना है, फिर यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेगी उसे आपको अलाउ कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे हो सबसे पहले आएगा मोबाइल नंबर और then नीचे पासवर्ड। तो अभी तो हम यहाँ पर नए हैं, अपना आईडी क्रिएट कर रहे हैं, तो आपको करना क्या है, सबसे नीचे रजिस्टर पे आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर एंटर करना है। नीचे आप जिस सिटी में काम करना चाहते हो, जैसे कि मैंने आपको चार सिटी बताया है, उसमें से जो भी सिटी में आप काम करना चाहते हो उसी को आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर नीचे जैसे कि आप देख पा रहे हो मोटरसाइकिल, यानी कि आप two wheeler, three wheeler, four wheeler जो भी आपका व्हीकल अटैच करना चाहते हो उस व्हीकल को आपको सिलेक्ट कर लेना है और नीचे आपको I agree वाले कॉलम पे आपको क्लिक कर देना है और फिर गेट स्टार्ट पे आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है। Then इसके बाद यहाँ पर आपको आपका पूरा नाम, जो आपके आईडी पे नाम है वो नाम एंटर करना है और नीचे ईमेल आईडी ऑप्शनल है, अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो आप डाल सकते हैं, वरना नीचे नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है।
फिर यहाँ पर आपको आधार कार्ड का नंबर आपका एंटर करना है, नीचे आपकी डेट ऑफ बर्थ, then आपका एड्रेस जहाँ पर आप रहते हो वो एड्रेस, then area और उसके नीचे आप ड्राइविंग लाइसेंस एक्सपायरी डेट ये आपको एंटर करना है और नीचे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको व्हीकल का आपका नंबर एंटर करना है और नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर एक छोटी सी ट्रेनिंग का आप लोगों को सैंपल दिया जाएगा, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कुछ सवाल आपसे पूछे जाएंगे, वो आपको सवालों के जवाब देके आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। Then इसके बाद आपको यहाँ पर आपका अल्टरनेट मोबाइल नंबर एंटर करना है। नीचे इमरजेंसी कॉन्टैक्ट पर्सन जिनका नाम आप डालना चाहते हो उनका नाम और नीचे उनका मोबाइल नंबर, रेफरल कोड जैसे कि मैंने नीचे लिंक दिया है उसी लिंक से आपको ये ऐप डाउनलोड करना है। इससे आपको ज्वाइनिंग बोनस भी मिलता है। Then इसके बाद नीचे आप जैसे देख पा रहे हो अब यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट है, इसे थोड़ा सा ध्यान से समझिए। सबसे पहला है Aadhaar card, Aadhaar card back side front side का फोटो, then नीचे driving licence, then RC, then profile photo, vehicle insurance, vehicle body, PAN card और बैंक डिटेल। तो सबसे पहले आपको आपका आधार कार्ड यहाँ पर एंटर करना है, बैक साइड और फ्रंट साइड का फोटो। तो जो फोटो है वो आपको क्लियर यहाँ पर अपलोड करने हैं, वरना अगर आपका जो भी आईडी है वो आईडी यहाँ पर एक्टिव नहीं होगा। तो आपको आधार कार्ड बैक साइड और फ्रंट साइड जैसे आप अपलोड कर देते हो, then इसके बाद आपको ड्राइविंग लाइसेंस का फोटो अपलोड करना है। Then इसके बाद आपका आरसी है, आरसी का फोटो यहाँ पर अपलोड करना है। यहाँ पर एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, ये मैं आप लोगों को टू व्हीलर का बता रहा हूँ। यहाँ पर डॉक्यूमेंट में आप अगर आपका 3 व्हीलर या 4 व्हीलर लगाते हो तो उसमें आपको कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा यहाँ पर लगानी ज़रूरी है। तो अभी यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे हो बाकी जो पूरी प्रोसेस है वो सारी सेम है। तो यहाँ पर इस तरह से आपको यहाँ पर आपका सेल्फी अपलोड करना है। सेल्फी भी यहाँ पर आपका जो पीछे का बैकग्राउंड है वो बैकग्राउंड व्हाइट कलर का होना चाहिए और सेल्फी भी आपको क्लियर लेनी है ताकि आपका जो आईडी है वो आईडी रिजेक्ट ना हो। तो जैसे आप सेल्फी अपलोड कर देते हैं आपको फिर आपका पैन कार्ड यहाँ पर अपलोड करना है। Then इसके बाद आपका जो भी बैंक पासबुक का जो भी डिटेल है वो सारा आपको यहाँ पर फिलअप करना है। जैसे आप सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर फिलअप कर देते हो, फिलअप करने के बाद इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे हो इसमें आपको सबसे नीचे सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक कर देते हो इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे हो यहाँ पर 2 से 5 दिन लेता है आईडी आपका एक्टिव कराने के लिए, लेकिन अगर आपके सारे डॉक्यूमेंट क्लियर है तो आईडी आपका विद इन वन डे या 2 दिन में आपका आईडी जो है वो एक्टिव हो जाता है। तो जैसे ही आपका आईडी एक्टिव हो जाए आपको यहाँ पर इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा कॉन्ग्रेचुलेशंस का। फिर आपको करना क्या है, आप जैसे फिर से आप ऐप में लॉगिन करोगे, जैसे आप ऐप ओपन करते हो आपको इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको आपका पासवर्ड भी सेट करना होता है। तो सबसे पहले आपको एक पासवर्ड आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा, ये पासवर्ड आपको लॉगिन में पहले एंटर करना है। तो जैसे आप लॉगिन करते हो तो ऊपर आपको आपका मोबाइल नंबर दिखाई देगा, नीचे आपको जो पासवर्ड यहाँ पर दिया गया है वो पासवर्ड आपको एंटर कर देना है और लॉगिन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे हो अब आपको यहाँ पर आपका जो खुद का जो पासवर्ड है वो आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो अगर आपको चेंज करना है तो।
जो भी पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है, रीसेट पासवर्ड पे क्लिक करना है, फिर से यहाँ पर जो पासवर्ड आपने डाला वो एंटर करना है और रीसेट पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। जैसे आपने पासवर्ड डाल दिया वो पासवर्ड यहाँ पर अपडेट हो जाएगा और फिर आपको यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर डालने के बाद जो भी नया पासवर्ड आपने डाला है वो एंटर करके आपको लॉगिन कर देना है। जैसे आप लॉगिन कर देते हो आपका जो ऐप है वो ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद फिर आपको, आप जब से आप काम स्टार्ट करना चाहते हो आपको ऐप में जाके ऑनलाइन जाना होता है। ऑनलाइन जाने के बाद आपको जो ऑर्डर है वो आपके एरिया में नज़दीकी जो भी ऑर्डर होंगे वो आपको वहाँ पर दिखाई देंगे। उस ऑर्डर को एक्सेप्ट करके आपको उस ऑर्डर को पिक करने के लिए जाना है। जो भी अमाउंट होंगी वो भी आपको वहाँ पर दिखाई देंगे। तो इस तरह से आप यहाँ पर अपना आईडी क्रिएट करके एक अच्छा अर्निंग आप मंथली यहाँ से ले सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर आपके कोई सवाल है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पर्सनली भी आप मुझसे बात कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की आईडी भी मैंने नीचे दे दी है, या आप मुझसे कमेंट में भी आपके जो सवाल है वो आप पूछ सकते हैं। तो चलिए, thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो में।